हेलो बच्चों, एक बार फिर से आपके अपने चैनल Siddharth online coaching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज हम आपको बताएंगे यूपी बोर्ड की परीक्षा के बारे में और हल करेंगे जो भी यूपी बोर्ड 2020 में प्रश्न आए थे उनको। बच्चों, हमारे गणित में कुल सात सेट हैं। उन सातों सेटों में जो भी क्वेश्चन आए हैं 2020 में, हम उन्हें बारी बारी से हल करेंगे, बताएंगे वो कैसे हल किया जाता है। और यूपी बोर्ड में 2020 में सरकार ने पहली बार एनसीईआरटी लागू किया है और इसमें जो क्वेश्चन आए हैं, एक आपको एक नया अनुभव होगा। और अब रेगुलर हम वीडियो इसमें अपलोड करते रहेंगे। और आप मार्केट से जो भी अनसॉल्व्ड है आपका अग्रवाल का, चाहे राजीव प्रकाशन का, जो भी हो, आप ले लीजिए, उन्हें हल करिए। और हल करने में कोई कठिनाई होती है तो आपका अपना YouTube channel Siddharth online जो कोचिंग है उसमें देखेंगे, जिसको इसमें हल किया हुआ मिलेगा। मैं हल कर दे रहा हूँ, सुविधा के लिए बेस्ट रहेगी आपको। तो चलते हैं, पढ़ाई पर ध्यान देते हैं और आते हैं। आपका सेट है वन, आज जो मैं हल करने वाला हूँ सेट वन, कोड है इसका एम भी। इस तरह से जो सेट वन है तो सात सेट होते हैं और सात सेट में आपका कोड का नाम है एम भी। इस तरह से और भी सेट होंगे, दो होगा तो इसका कोड अलग होगा, इस तरह से कोड होते हैं। और इस आप अनुसार जब अपना खोलेंगे, मिलाएंगे तो मिलेगा आपका। मैं सवाल लिख दिया हूँ ताकि समय बचे। तो इत्मीनान से हल करते हैं, बारी बारी से क्वेश्चन को ध्यान देंगे। चलिए हल करते हैं इसको। ये सब विकल्पी है। क्वेश्चन नंबर एक में क ख ग घ च, मतलब क ख ग घ ङ और च, छह क्वेश्चन आते हैं, एक एक नंबर के होते हैं। और इन छह क्वेश्चन को हम विकल्प के रूप में छांटते हैं। लेकिन थोड़ा रफ कार्य भी भाई वही बच्चा हल कर पाता है जिसको रफ करने आता है, अंदाजी तो कोई नहीं कर पाएगा, तो इसलिए हम इसे हल करते हैं। और परीक्षा में आपको केवल उत्तर छांट के लिखना होता है। तो चलिए, सवाल है आपका, हर के दो घाते यम गुणे पाँच घाते यन के रूप के आधार पर ज्ञात कीजिए कि चौदह अंठावन बटे बारह पचास का दशमलव प्रसार कितने स्थानों तक है। इसका अर्थ ये हुआ कि हम अगर चौदह अंठावन में बारह पचास का भाग देंगे तो दशमलव कै तक जाएगा, तो एक अंक तक जाएगा कि दो अंक तक कि तीन अंक कि चार अंक, अंदाजी नहीं। तो इससे हम एक काम करते हैं, अब तो परीक्षा है तो परीक्षा में तो आप सीधे लिखते हैं, आप उत्तर लिखते हैं प्रश्न का नंबर डाल करके, और इसके बाद कौन सा विकल्प है तो नहीं पता रहता है किसे लिखें, जो भी लिखें, तो रफ करके देख लेते हैं इसका रूल क्या है। बस रफली काम करते हैं, रफ, ये रफ कार्य होगा आपका। और कैसे किया जाता है, केवल बच्चों हर से मतलब है, किसके है, रूप के आधार पर ज्ञात करना, हर के आधार पर पता करना है, हर को हमें अंश से कोई मतलब नहीं है। तो हम क्या करेंगे, ध्यान देंगे आप, इस तोड़ते हैं इसको, देखते हैं। तो ये बारह एक हजार दो सौ पचास को हम अभाज्य गुणनखंडों के रूप में काटेंगे, ऐसे करके काटते हैं जरा, तो देखते हैं। तो दो छक्का बारह, दो दूनी चार और दो पाँचे दस। अब पाँच से कटेगा, लास्ट में पाँच है, पाँच से कटेगा, पाँच के पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच पाँचे पच्चीस, फिर पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच पाँचे पच्चीस, पाँच पाँचे पच्चीस और पाँच एक कम पाँच। तो इस तरह हमने देखा कि एक दो आया है और एक दो तीन चार, चार बार पाँच आया है। तो कैसे लगाएंगे हम देखते हैं इसको। तो, तो हमारा जो ये लिखेंगे हम लोग कैसे देखते हैं, चौदह अंठावन, एक हज़ार चार सौ अंठावन बटे एक हज़ार दो सौ पचास, इसे एकदम छोट करते हैं। कैसे करते हैं सीखिएगा। अब इसे हम करेंगे, ये ऊपर ला ज्यों कहते हैं, क्या लिखेंगे, चौदह अंठावन गुणते, नहीं पता है कुछ, गुणते नहीं करेंगे, नीचे वाले को तोड़ते हैं तो लिखेंगे दो गुणते पाँच, एक दो तीन चार, चार बार पाँच आया है तो लिखेंगे पाँच घाते चार। अब ये देखेंगे बच्चों यहाँ पर कि पाँच के घाते तो चार है और दो के घाते भी चार होना चाहिए, तो दो के घाते चार होने के लिए क्या करना पड़ेगा, अभी दो के घाते तो एक है, लेकिन अभी दो के घाते तीन होगा अगर, तब तीन और एक चार बन जाता, यानी हमें अभी कमी है इसमें दो घाते चार की। तो क्या करेंगे देखिएगा, अभी अब ऊपर वाला है चौदह पाँच आठ और नीचे है दो गुणे पाँच घाते चार गुणते, ये चार हो चुका है, अब कर देंगे दो घाते तीन, तब जाकर के दो घाते तीन और एक यहाँ जोड़ देंगे तो दो घाते चार, तो दो घाते चार बन जाएगा और पाँच घाते चार है ही। अगर पाँच के घाते अगर यहाँ पर तीन होता तो दो घाते एक है, दो घाते यहाँ दो करते, तब जाके दो और एक तीन बन जाता। अगर मान लीजिए पाँच के घाते छः होता तब, तब यहाँ पर दो घाते एक तो है ही, तो दो घाते हम क्या करते, पाँच करते, तब जाके पाँच एक होता। और जो अपने मन से करते हैं ताकि पाँच की घाते के इसका घात बराबर हो जाए, तो चूंकि अपने मन से हम किए हैं दो घाते तीन, तो यहाँ भी गुणा होगा दो घाते तीन का, जो भी होगा। तो आगे बढ़ते हैं तो हो जाएगा हमारा चौदह अंठावन गुणे ये दो घाते तीन का मान आठ होता है। नीचे आइए, अब देखिए बच्चों दो घाते तीन है, दो घाते एक है, गुणा करेंगे तो घातों को जोड़ दिया जाता है, तो हो जाएगा हमारा दो घाते चार गुणे ये क्या हो गया पाँच घाते चार, ऊपर का जो कहते हैं उतर जाएगा चौदह अंठावन, गुणा कर लेते हैं, अच्छा रहेगा आपके लिए, बेस्ट रहेगा। गुणा करिए, आठ आठ चौंसठ के चार हासिल छः, आठ पाँच चालीस और छः छियालीस के छः हासिल चार और आठ चौक के बत्तीस और चार छत्तीस के छः हासिल तीन, आठ एकम आठ तीन ग्यारह। और देखिए एक चीज़ ध्यान देते हैं कि जब घातांक बराबर होते हैं तो कोष्टक लगा करके घातों को हम बाहर कर देते हैं और अंदर क्या लिखेंगे दो गुणे पाँच, लिखा हमने दो गुणे पाँच। अब आगे बढ़े हम लोग तो ग्यारह है, छाछठ है और चार है, बटे आते हैं हम लोग तो कितना, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, घाते कितना बचा रहा है, चार। और आगे बढ़े और तो ग्यारह छाछठ और चार बटे में कितना, देखिए दस घाते चार है, इसका मतलब कि एक के आगे क्या जीरो, चार जीरो। तो बच्चों इसका जब हम भाग देंगे तो कितना आएगा, तो रूल यही होता है जब भाग देने का कि ग्यारह छाछठ चार लिख करके जितने बटा में दस जीरो होता है उतने अंक पर दशमलव लगाते हैं। कितने जीरो हैं, एक दो तीन चार, तो लिखेंगे एक दो तीन चार, यहाँ लगा देंगे। तो हम ये देख रहे हैं कि दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक। तो इसमें दिया है कि चार, कितने स्थानों तक होगा दशमलव का प्रसार, तो क्या लिखेंगे चार। देखिए एक दो तीन चार, तो यहाँ लिखा है चार, एक गलत है, ये सही नहीं है, यह भी सही नहीं है, यह भी सही नहीं, ये वाला हमारा सही है। तो लिखेंगे उत्तर में चौथा, ऐसे लिखते हैं उत्तर चौथा, क्या लिखा है चार। इस तरह से हम लगाते हैं। तो ये रफ काम जरूरी है, रफ करेंगे अपने जो बोर्ड की कॉपी जो आपकी मिलेगी तो एक कॉपी में बाएं पेज को अपना रफ कार्य के लिए चुनिए, या तो कॉपी के ठीक लास्ट में जो बायां पेज है उसे ही चुनिए, उसी पर रफ काम करिए। और उत्तर में कॉपी पर केवल इस तरह से लिखा जाता है, केवल उत्तर छांट कर लिख लिख दिया जाता है, कौन सही है उसे लिख देते हैं, ठीक है। और जब दो दो नंबर के प्रश्न आने लगेंगे, तीन तीन नंबर के, चार चार नंबर के, तो उन्हें बाकायदे हल किया जाता है, बहुविकल्पी हल नहीं किया जाता है क्योंकि छांट के लिख लिया जाता है, ये रफली काम हो जाता है। तो आते हैं अब पहला का हमारा क हो गया, पहला का अब ख लगा दिया। तो देखिए बच्चों अभी हमने पहला का क लगा दिया, अब आते हैं पहला क्वेश्चन जो है उसका हम ख लगाएंगे। सवाल है कि चित्र में प्रदर्शित बहुपद के ग्राफ के आधार पर बहुपद के शून्यांक बताइए। तो बहुपद के शून्यांक का मतलब होता है कि उस बहुपद के कितने शून्यांक हैं, कितने हल हैं। तो जैसे बहुपद का अगर एक शून्य, एक पदी बहुपद एक शून्यांक, द्विघाती बहुपद तो दो शून्यांक, त्रिघाती तो तीन शून्यांक। मगर हमें हल नहीं करना, हमें ग्राफ को देख के बताना है। तो देखिए जो ऐसे भले इस तरह से तीर लगाया है और फिर ऊपर को तीर लगाया है संकेत में, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि जो इस तरह होता है ये यक्स अक्ष होता है, और जो खड़ी जो लाइन होती है क्या होती है, वाई अक्ष होती है, इस तरह से। तो आपको पता होना चाहिए बच्चों, ये आपका यक्स अक्ष हो गया, ये क्या हो गया, वाई अक्ष है। जो ग्राफ रेखा देखते हैं ना, ऐसे जो खींची गई इस तरह से ग्राफ रेखा गई है इस तरह से, तो इसका अर्थ क्या है कि जैसे देखिए एक ग्राफ रेखा गई है इस तरह चली गई, तो उस ग्राफ रेखा ने एक्स अक्ष को कहाँ काटा, एक बिंदु पर, तो इसका शून्यांक एक होगा। अगर कोई ग्राफ रेखा इस तरह से इसे एक बिंदु पर ना काट करके इसको ऐसे करके चली जाए तो कै बिंदु कटा, एक बिंदु यहाँ, दो बिंदु और तीन बिंदु। इस अवस्था में कितने शून्यांक होंगे, तीन होंगे। अगर कोई इस तरह से हमारा यक्स अक्ष है इस तरह से ऐसे, ये हो गया हमारा वाई अक्ष, और कोई ग्राफ रेखा गई इस तरह से चली गई, तो कै बिंदु पर काटा? एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, चार बिंदु। यक्स अक्ष को चार बिंदु पर काटा है, इसीलिए इसके शून्यांकों की संख्या कितनी होगी? चार होगी। तो जितने बिंदु पर काटेगा एक्स अक्ष को उतने उसके शून्यांक होंगे। अब इसी पर एक आधार पर एक सवाल बनाया गया यूपी बोर्ड में कि सवाल है कि आधार पर बहुपद के शून्यांक होंगे। तो देखते हैं, तो ये जो हमारी ग्राफ रेखा गई है, देखो एक्स अक्ष को एक बिंदु पर काटी है, दो बिंदु पर, तीन बिंदु पर, चार बिंदु पर। हमें वाई से काटी है तो कोई लेना देना नहीं है। तो चार बिंदु पर काटी है तो कौन हुआ? एक, दो, तीन, चार। कौन विकल्प सही है? ये विकल्प चौथा सही है, क्योंकि एक बिंदु, दो बिंदु, तीन बिंदु, चार बिंदु पर काटी है, इसलिए शून्यांकों की संख्या कितनी होगी? चार। तो इसमें हल नहीं किया जाएगा, इसको लिख देंगे उत्तर ऐसे करके, कौन सही? चौथा सही है, तो लिख देंगे चौथा करके चार। ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। अब सवाल बढ़ते हैं पहले के ग में। पहले के ग में दिया है कि त्रिभुज है, एक ए बी सी त्रिभुज है। तो चलिए हम बना लेते हैं त्रिभुज इस तरह से। ये त्रिभुज हो गया हमारा ए बी और सी, और कहता है कि डी ई एफ, तो एक और त्रिभुज बना लीजिए इस तरह करके, थोड़ा बड़ा ही बना लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। डी ई और ई एफ। कहता है कि दो ऐसे त्रिभुज हैं कि उसकी संगत भुजाएं अनुपातिक हैं, मतलब ए बी बटे डी ई, ए बी के बटे डी ई है, मतलब हमारा ए बी के बटे डी ई है, समझें जरा। और कहता है बी सी बटे ई एफ, एक भुजा इसका ले रहा है बी सी ई एफ, क्या कह रहा है? ए सी, ए सी, तब क्या कहेगा? डी एफ। संगत भुजाएं अनुपातिक हैं। जब किसी त्रिभुज में संगत भुजाएं, एक त्रिभुज की एक भुजा बटे दूसरी त्रिभुज की दूसरी भुजा अगर बटे में हो, संगत भुजाएं अनुपातिक हो, तो ऐसे त्रिभुज को कहते हैं समरूप त्रिभुज। क्या बोलते हैं? समरूप त्रिभुज बोलते हैं। समरूप त्रिभुज का ही संकेत होता है इस तरह से। बढ़िया बनाइए, इस तरह से बना लीजिए ऐसे करके, ये समरूप का संकेत होता है। यानी कुल मिलाकर के सीधा सीधा हम अपने सवाल पे आते हैं कि त्रिभुज की संगत भुजाएं अनुपात में है तो त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल और डीईएफ के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, इनके अनुपात का मान क्या होगा, चार बटे नौ होगा कि नौ बटे चार होगा, सोलह बटे इक्यासी होगा कि इक्यासी बटे सोलह होगा, ये पता करना है। तो हमें पता होना चाहिए, आप जानिए नियम, आप पढ़े हैं या आगे पढ़ेंगे, अब तो बोर्ड की सवालें हैं आई हुई हैं, पूरी किताब से आती हैं बोर्ड की सवालें, इसलिए जो है कि हमें आपको बताना पड़ेगा।
चलते हैं। तो नियम ये होता है कि जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात उनके संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। यानी हम इसे जब हल करेंगे रफली काम, चूंकि परीक्षा में विकल्प का सवाल है तो बच्चों में उत्तर की जरूरत है, लेकिन हम रफ करके आपको बता रहे हैं। हम बता ये रहे हैं कि त्रिभुज की भुजाएं अनुपातिक है। जब त्रिभुज की भुजाएं अनुपातिक होती हैं तो ये समरूप होते हैं। तो कह देंगे कि आप हल करेंगे तो कह देंगे कि कैसे लगाएंगे, तो कह देंगे कि चूंकि दोनों त्रिभुज समरूप हैं, यानी कह देंगे कि भुजा अनुपात में दिख रही हैं, इसलिए कह देंगे कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज किसके, डी ई एफ। गौर करना बच्चों, हम यहाँ पर रफ कर रहे हैं। तो समरूप हो गए तो संगत भुजा, जब दो त्रिभुज जब समरूप होते हैं तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात भुजाओं के अनुपात के वर्गों के योग के बराबर, यानी इसलिए हो जाता है एरिया ऑफ एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी बटे एरिया ऑफ डी ई एफ बराबर हो जाता है। कोई भी एक भुजा ले सकते हैं, आपकी इच्छा है तो आप ए बी लीजिए, जो यहाँ पर दिया हुआ है लिख सकते हैं ए बी बटे डी ई, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, ध्यान रहे कि इनके वर्गों के योग के क्या होता है, इनके वर्गों के बराबर होता है। इस तरह से कह सकते हैं कि त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात उनके भुजाओं के अनुपात के वर्गों के बराबर होता है। यानी हम कह सकते हैं हल करें अगर, तो अभी हमने देखा कि ए बी बटे डी ई का मान कितना था, चार बटे नौ था, या बी सी बटे ई एफ चार बटे नौ, या ए सी बटे डी एफ चार बटे नौ, कोई एक ही ले सकते हैं। तो हमारा क्या जाएगा, चार बटे नौ। अगर हम चार बटे बच्चों नौ का होल स्क्वायर करते हैं तो कितना आएगा, चार का वर्ग सोलह आएगा और नौ का वर्ग इक्यासी, यानी इनके क्षेत्रफलों का अनुपात हमारा आ रहा है सोलह बटे इक्यासी। तो कौन सही है, ये तो सही नहीं है, यही दिख रहा है, ये वाला हमारा उत्तर सही है, नहीं ये भी नहीं सही है, क्या है सोलह बटे इक्यासी है, ये सही हमारा है, ये सही है, ये सही नहीं है। तो ये हमारा है तीसरा सही आ रहा है, सोलह बटे इक्यासी बता रहा है। तो उत्तर लिखेंगे कौन, एक दो तीन, तीसरा सही है और उसका मान है सोलह बटे इक्यासी। तो इस तरह से हमारा ग भी कंप्लीट हुआ। इस तरह से हम बढ़ रहे हैं, ये रफ काम था। तो चलिए बढ़ते हैं पहला का घ की ओर। एक क्वेश्चन का घ सवाल ये बहुत ही अच्छी है और कदम बढ़ने नहीं देगी ये सवाल है तो विकल्पी, लेकिन बहुत अच्छी सवाल है। और इस सवाल में सीधा दिया है कि sine theta minus cos theta का मान अगर जीरो हो तो साइन पावर फोर और कॉस पावर फोर थीटा का मान क्या होगा। विकल्प है एक बटे चार, एक बटे दो, तीन बटे चार और एक, इसमें से कौन सही होगा? तो इसे भी उत्तर तो हम लोग परीक्षा में लिखना होता है, कोई छांट करके उत्तर लिखना होता है, मगर किसे लिखेंगे? तो इसे हमें रफ कार्य जब नहीं करेंगे तो नहीं हो पाएगा। तो आप इसे रफ, इसका सहारा लेना है, इसके बाद इसका मान निकालना है। तो चलिए बढ़ते हैं, अपना अपना तरीका है, देखते हैं यहाँ पे लिखते हैं, इसी का मदद लेंगे। दिया है हमारे बुक में कि sine theta minus cos theta बराबर कितना, जीरो। तो जरा पक्षांतर कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर कास पक्षांतर होगा तो प्लस हो जाएगा कास थीटा। बच्चों हर चीज़ के गुणे एक होता है, आप जैसा कि जानते हो, तो पक्षांतर होगा तो बटे कौन आएगा, कास आ जाएगा, ये कास साइन के बटे में आ जाएगा तो हो जाएगा साइन थीटा बटे में कॉस थीटा बराबर कितना बचा, एक। तो बच्चों हम पढ़े हैं, आप भी जानते हो, पढ़े हो कि साइन थीटा और बटे में कॉस थीटा का जो मान होता है वो होता है tan थीटा। क्या होता है, tan थीटा। तो हम इसके जगह पर लिख देंगे tan थीटा बराबर एक। लेकिन tan थीटा में किसका मान एक होता है, तो आपको याद होना चाहिए, नहीं याद है तो मैं बता रहा हूँ। tan 45 अंश का मान कितना होता है, एक होता है। इसलिए जहां पर एक लिखा हो वहां पर लिख सकते हैं tan 45 अंश। इधर कितना हो जाएगा, tan थीटा। तो ये tan से tan कट जाएगा, जब tan से tan कट जाएगा तो थीटा के जगह पर क्या बचा, 45। इसलिए लिख देंगे थीटा बराबर कितना, 45। आपको थीटा का मान मिल गया। इस आधार पे हमें इसका मान पूछा गया है, कितना पूछा गया है, हमसे पूछा गया है, यहाँ लिख दे रहा हूं मैं, यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि साइन घाते चार थीटा प्लस कास घाते चार थीटा, इसका मान कितना होगा। तो देखते हैं, तो साइन पावर फोर थीटा के जगह कितना है, 45 अंश, तो लिख देते हैं 45 अंश प्लस कास, ये भी है यहाँ पे, कास कितना जाएगा, 45 अंश, पावर फोर है। तो साइन 45 का मान तो नहीं याद है, होता है, जानना चाहिए आपको कि साइन देखो 45 अंश का जो मान होता है होता है एक बटे करड़ी में दो, पूरी बात बता रहा हूं मैं आपको। और यहाँ पे हो जाएगा कास 45 का भी मान जानना चाहिए, इसका भी मान होता है एक बटे कड़ी में दो। तो इस तरह से हम लिख देंगे इसका एक बटे कड़ी में दो, चूंकि घाते चार है तो आप घाते चार कर दीजिए, प्लस इस तरह ये भी हो जाएगा एक बटे कड़ी में दो, घाते कितना है, चार है। अब इसका क्या मतलब होता है तो वो भी जानिए। अब हम तो लिख ही देंगे इसकी, इसका मान एक बटे चार होगा और इसका मान कितना होगा, एक बटे चार होगा, मगर कैसे होगा इसे हम लोग जानेंगे।
तो कैसे होगा तो देखते हैं, एक बटे कड़ी में दो घाते चार है, इसका अर्थ क्या हुआ? इसका मतलब एक बटे अगर कड़ी में दो है, इसके घाते चार है, इसका अर्थ हुआ एक बटे कड़ी में दो गुणे एक बटे कड़ी में दो गुणे एक बटे कड़ी में दो गुणे एक बटे कड़ी में दो, चार बार लिखेंगे। और इसका मतलब कैसे निकालेंगे, एक एकम एक एकम एक हो जाएगा, ऊपर का गुणा कर दिया तो कड़ी दो का गुणा कड़ी दो में करेंगे तो केवल दो होता है, अब फिर कड़ी दो का गुणा कड़ी दो में करेंगे तो कितना होगा, दो होगा, इसीलिए बच्चों हो जाएगा दो दूनी के चार, एक बटे चार, इसीलिए मैंने लिखा है, सेम इसका ही मानी हो जाएगा। अब देखा जाए तो लसा लिया जाए तो लसा लेंगे तो कितना हो जाएगा, दोनों चार है तो चार होगा, तो चार जब होगा तो हर बराबर है तो अंश को उतार देते हैं, तो एक अधन एक जोड़ेंगे तो कितना होगा, दो, और देखिए तो दो एक कम दो और दो दूनी के चार आ रहा है एक बटे दो। तो देख लो इसमें कौन सही है, यही है, एक बटे चार तो नहीं, एक बटे दो आया है, ये हमारा दूसरा सही है, इसलिए हमारा हो जाएगा दूसरा उत्तर क्या है, एक बटे दो। तो इतने से काम करने के लिए हमें इतना रफ काम करना पड़ा। ये सब परीक्षा में आप रफ काम करेंगे, बिना रफ किए आप विकल्प नहीं छाट सकते। तो इस तरह से आप आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर पहला का अंग, ये देखते हैं कैसे है। सवाल है कि बिंदु तीन चार की वाई अक्ष से दूरी होगी, एक इकाई होगी कि दो इकाई होगी कि तीन इकाई होगी कि चार इकाई होगी, इसे हम कैसे हल करेंगे? तो बहुत कठिन सवाल नहीं है, जरा हम समझेंगे। देखो बच्चों ये वाई अक्ष कहा है, ठीक है, लेकिन हम यक्स अक्ष और दोनों को साथ लेते हैं। देखिए ये देखिए ये अक्ष अक्ष होता है, पहले जानिए क्षैतिज रेखा को यक्ष अक्ष बोलते हैं, ये निर्देशांक ज्यामिति के सवाल है। और ये हो गया हमारा वाई अक्ष, ऐसे समझ लेते हैं। और यहाँ पर पहले तीन लिखा है, जिससे कि हम ए बी सी डी जब पढ़ते हैं तो पहले यक्स आता है तब वाई आता है तब जेड आता है, एक्स वाई जेड पढ़ते हैं। तो इस तरह से नियम होता है कि पहले जो गिनती होती है वो एक्स का होती है, बाद में क्या होती है वाई का। तो ये सवाल ये उठता है कि तीन दिया है, यानी ये हमारा मूल बिंदु होता है एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से मान होते हैं, एक दो तीन चार पाँच बढ़ते हैं, ऊपर जाएंगे तो ऐसे करके एक दो तीन चार पाँच ऐसे हम बढ़ते हैं। सवाल है कि बिंदु तीन है तो यक्स का मान तीन होगा, यहाँ से बढ़ेंगे एक दो तीन यहाँ चलेंगे, और वाई का मान कितना है चार है तो यहाँ चलेंगे एक दो तीन चार। अब इधर से चार चलना है और इधर से कितना चलना है तीन चलना है। दोनों ने जहाँ काटा है उसी बिंदु का नाम होता है तीन और चार। लेकिन बच्चों अगर पूछा जाए कि ये बिंदु वाई अक्ष से कितनी दूर होगी, यानी ये जो बिंदु हमारा दिखाई दे रहा है तीन और चार, ये वाई अक्ष से कितना दूर होगा, तो कितना दूर होगा देख लीजिए, यही दूरी है इसकी, ये दूरी देख लीजिए सामने, ये देखिए कै फाल चला है, एक, दो फलांग, तीन फलांग, तीन फलांग चला है, ये वाई अक्ष से दूर है, चाहे यहाँ देखिए, चाहे यहाँ देखिए, चाहे यहाँ कहीं भी देख लीजिए, इतना दूर है, उसका मान कितना है? तीन। एक फलांग, दो, तीन, एक, दो, तीन, यही चला है। तो वाई अक्ष से कितनी दूर होगी? तीन इकाई दूर होगी। कहीं दिखा है? यहाँ तो लिखा है तीन इकाई दूर, ये विकल्प सही है। अगर इसी में कह देता कि यक्ष अक्ष से कितनी दूर होगा यह, तो यक्ष अक्ष से कितनी दूर, तब कैसे करते? तब देखते कितना दूर, इतना दूर है, मतलब यहाँ आते आप कैसे चलते, एक दो तीन चार कहते, तो चार दूरी है। लेकिन चूंकि यक्ष नहीं पूछा आपसे, वाई पूछा है, तो कौन सही हुआ? वाई से कितना दूर है? तीन, ये वाला विकल्प सही है। तो परीक्षा में क्या लिखेंगे? उत्तर दूसरा तीन इकाई, बस इतना ही करना पड़ता है। ये रफ तो समझने के लिए था। तो आते हैं अब पहला का च वाले में, ठीक है, आगे बढ़। अब चलते हैं बच्चों, अब पहला का च का सवाल समझते हैं। बावन पत्तों की फेंटी गई ताश की गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है, इसके इक्का नहीं होने की प्रायिकता, नहीं होने की प्रायिकता हमें निकालना है। तो जैसा कि आप प्रायिकता का सवाल पढ़ चुके हैं, नहीं भी पढ़ चुके हैं तो भी बता रहा हूँ, ध्यान देंगे। तो पहले तो जानते हैं कि जो हम लोग ताश खेलते हैं, जो आप लोग खेलते हैं, आप नहीं खेलते, कोई खेलता है तो बावन पत्ती होती है, और ये बावन पत्ती में जो इक्का होते हैं वो चार ठे होते हैं। कितने होते हैं? चार होते हैं। तो नहीं होने की प्रायिकता निकालना है, लेकिन हम निकालेंगे होने की प्रायिकता। फिर एक सूत्र होता है कि घटना होने की प्रायिकता और घटना न होने की प्रायिकता बराबर कितना होता है? एक होता है। उसी सूत्र से लगाएंगे। चलो देखते हैं कैसे। ध्यान देते हैं कि पत्ते कितने हैं? बावन। कितने इक्के होते हैं टोटल? चार होते हैं। एक पत्ता निकाला गया है, तो निकालेंगे कि इक्का होने की प्रायिकता। हल हम कर रहे हैं क्योंकि विकल्प है, उत्तर छांटना कोई हो सकता है, लेकिन हम रफ काम करते हैं, ये रफली काम हो रहा है। ऐसे लिखेंगे इक्का होने की प्रायिकता, इक्का होने, न होने की पूछा है, पहले होने की निकालेंगे और फिर न होने का निकालने के लिए एक में से उसको घटा देंगे। जो हम निकालने जा रहे हैं वो निकालने जा रहे हैं, और जब न होने की प्रायिकता पूछेगा तो एक में से इसे घटा देंगे जो आएगा। तो इक्का होने की प्रायिकता बराबर कितना है? चार इक्के होते हैं, चार कर दिया। अब बटे क्या रहेगा? जो बावन, टोटल पत्ते कितने हो गए? बावन। काटिए तो, तो चार एक कम चार और तेरह चौके बावन, तेरह आ गया। एक बटे कितना आ गया? तेरह। तो ये क्या होने की प्रायिकता है, और इक्का न होने की प्रायिकता अगर निकालना है तो लिख देंगे इक्का न होने की प्रायिकता बराबर एक ऋण कितना, एक बटे तेरह, तो हो जाएगा तेरह एक कम तेरह ऋण एक, तेरह एक कम तेरह ऋण एक बटे तेरह, तो तेरह में से जाएगा बारह बटे तेरह। उत्तर है कहीं बारह बटे तेरह, यहाँ पर ये हमारा सही है, चौथा सही था, तो उत्तर हो गया हमारा चौथा का बारह बटे तेरह। ये हमारा कंप्लीट हुआ। और बच्चे इस तरह से बनाते रहेंगे। और गौतम जी ने भी हमसे कई बार कहा था कि सर वीडियो बनाइए, वीडियो बनाइए, समय नहीं मिल पा रहा था। और गौतम जी होंगे तो देखते होंगे कि अब मैं बनाऊंगा, रेगुलर वीडियो बनाऊंगा और सबके तक पहुंचेगी। और ये यूपी बोर्ड के आए हुए सब प्रश्न, इन्हें हल करने से आपके अंदर सवालों को, यूपी बोर्ड के सवालों को हल करने की एक ताकत पैदा होती है, आत्मविश्वास पैदा होता है कि हम यूपी बोर्ड में आए हुए प्रश्नों को भी हल कर सकते हैं। पूरा मदद यहाँ से मैं दूंगा और हम रेगुलर वीडियो अपलोड करूँगा। बच्चों मन लगा के ध्यान दे के सवालों को देखिए, हल करिए, इनसे सीखिए। अब मैं भी अब फुर्सत में हो गया हूँ, अब धीरे धीरे वीडियो। चलो बच्चों, विकल्प हल होने के बाद अब हम बढ़ते हैं आगे। एक एक नंबर के ये भी सवाल हैं, इन्हें अब हल करना पड़ता है, अब इसे छांटना नहीं पड़ेगा। तो गौर करें, सवाल दिया है के के किस मान के लिए युगपद समीकरणों तीन एक्स प्लस वाई बराबर एक तथा two k minus one x plus k minus one y equal to two k plus one का कोई हल नहीं है। तो ये आपका इकाई यूनिट थ्री का जो है कि दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसके लिए हमें जानना होगा कि इसका जो मानक रूप है क्या होता है। बच्चों अब हल करने से पहले हम तो यहाँ हल करेंगे, विधिवत हल करेंगे, यहाँ आपको बताएंगे आपको, लेकिन हल करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें बता देते हैं, एक बार रिवीजन हो जाता है कि ये जब जान गए कि रैखिक समीकरण युग्म का सवाल है तो इसका जो मानक रूप था आपको पढ़ाया गया होगा कि A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो, ये इस रूप को पहला समीकरण के लिए होता है। और होता है फिर A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो, ये होता है दूसरे समीकरण के लिए होता है। अब ये सवाल है कि इसका के का आपको मान बताना है कि कोई हल नहीं है। तो कोई हल नहीं के लिए एक शर्त है कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू। इस अवस्था में जो है कि तब जाके कोई हल नहीं होता है। अगर तीनों बराबर हो जाए तो अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, और यदि ए वन बटे A two not equal to B one बटे बी टू तो कोई हल, अरे अद्वितीय हल होता है, सॉरी। तो इस तरह से हमें निकालना है, कोई हल नहीं के लिए निकालना है कि के का कितना मान होगा। देखते हैं, तो पहले इस रूप में हमारा एक्स वाई और अचर पर सात होना चाहिए। तो अब हल करने जा रहे हैं। देखिए पहला समीकरण पकड़ने वाले हैं, तीन यक्स प्लस वाई बराबर कितना एक है, इसको पक्षांतर करेंगे को तब सही होगा। या लिखिए तीन यक्स प्लस वाई माइनस एक बराबर जीरो, ये पहला समीकरण। अब इसको लेते हैं, क्या लिखा है, दो k minus one x plus k minus one y बराबर लिखा है टू के प्लस वन, पक्षांतर कर लेंगे इसको, हो जाएगा हमारा two k minus one x plus k minus one y. पक्षांतर कर रहे हैं बच्चों, इधर प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पर देखिए प्लस है, इधर आएगा तो माइनस। कोष्टक में वही लिखेंगे हम लोग, two k plus one equal to हो जाएगा जीरो, समीकरण नंबर दो। अब ध्यान देंगे कि आप कैसे लगाएंगे। देखिए पहला समीकरण है तो इसका जो गुणांक है तीन है तो इसको ए वन कहेंगे, वाई का गुणांक यहाँ एक है तो इसको बी वन कहेंगे और अंतिम अचर पद से सी वन कहेंगे। और फिर दूसरे समीकरण में क्या होगा, जो यक्स का गुणांक है इसको ए टू कहेंगे और वाई के गुणांक को बी टू कहेंगे और इसको क्या कहेंगे, सी टू कहेंगे। चलिए छाड़ते हैं तो कह सकते हैं कौन कौन कह सकते हैं कि मानक समीकरण जो बताया था मैंने अभी अभी, कौन कौन, A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो तथा कौन, A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो से दोनों समीकरणों की तुलना करने पर, इतना से दोनों समीकरणों की तुलना करने पर, समीकरणों की तुलना करने पर या आपको थोड़ी कठिनाई हो सकती है तो मैं एक काम करता हूँ, सबसे अच्छा तरीका है इसका, परेशानी ही ना हो। ये पहला समीकरण बनाते ही तैयार कर लीजिए, ए वन बराबर कितना तीन, तुलना कर लीजिए A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो से आप तुलना कर दीजिए। तो तुलना करने पर तुलना करेंगे तो यक्स एक्स कटेगा तो ए वन की जगह पर क्या दिखाई दे रहा है, ए वन का मान तीन, कोई बात नहीं। अब देखिए बी वन की जगह पर क्या एक है, वाई वाई कटेगा, तुलना करेंगे तो बी वन का मान कितना आ गया एक और सी वन का मान कितना दे रहा है माइनस एक, कंप्लीट हो गया। अब दूसरे के लिए देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, two k minus one x plus k minus one y बराबर टू के प्लस वन, पक्षांतर करिए तो two k minus one x plus k minus one y minus two k plus one equal to zero. अब इसका तुलना दूसरे से करना है, नीचे वाला जो बताया गया था कि मानक समीकरण मानक समीकरण से तुलना कर देंगे। किससे, लिख दीजिए कि A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो से हम यहाँ तुलना करेंगे। तुलना करने पर करिए तो ए टू की जगह पर एक पूरा देखिए एक्स एक्स कट जाएगा तो ये आपका एक्स का गुणांक ए टू है यहाँ पर, इस एक्स का गुणांक इतना है पूरा, तो कटिए टू के माइनस वन हुआ और बी टू बराबर क्या हुआ इतना पूरा आई, देखिए के माइनस वन और सी टू कितना हुआ यहाँ पर पूरा चिन्ह को लेते हुए माइनस टू के प्लस वन। तुलना। अब कहता है कि कोई हल नहीं होने के लिए के के किस मान के लिए युग्मक समीकरण का कोई हल नहीं है, तो कोई हल ना होने के लिए क्या होगा, कोई हल नहीं होने पर क्या होता है, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one बटे सी टू। तो ए वन का मान पता है तीन, तो लिख देंगे तीन। आ ए टू क्या है, ये इतना बड़ा है, टू के माइनस वन बराबर बी वन कितना है एक, बी टू कितना है बच्चों के minus one not equal to C one कितना है माइनस एक, सी टू कितना है माइनस कोष्टक में क्या लिखें टू के प्लस वन। आगे बढ़ते हैं तो अब ज़्यादा लंबा नहीं, हमें के का मान चाहिए ना, तो इससे क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं, इस पहले से और दूसरे का तुलना कर दो, इसका तुलना इससे कर दो, यानी हम लिखेंगे यदि, सीधा सीधा देखिए गौर करके लिखेंगे तीन बटे दो के माइनस वन बराबर कितना एक बटे के माइनस वन, अंश बटे हर, अंश बटे हर, तो तिर्यक गुणा करेंगे, तिर्यक गुणा करेंगे, तो तिर्यक गुणा करेंगे तो इस तीन का गुणा हम के में करेंगे तो तीन के हो जाएगा, आ, फिर तीन का गुणा ऋण एक में करेंगे तो ऋण तीन हो जाएगा। अब एक, अब इसका गुणा इसमें होगा, तीन का गुणा दो में के में करिए तो दो के हो जाएगा, और एक का गुणा ऋण एक में करेंगे तो एक होगा। तो गिनती को गिनती के पास और अक्षर को अक्षर के पास आप भेजेंगे। कैसे, गौर करिएगा, जैसे यहाँ लिखा है तीन के, तो दो के को पक्षांतर कर दो तो हो जाएगा माइनस दो के, इधर आपका है ऋण एक, अब ऋण तीन को पक्षांतर कर दीजिए तो उधर जाएगा ऋण एक तीन है, उधर जाएगा तो प्लस तीन हो जाएगा।
अब क्या होगा, देखिए तीन के में से दो के घटाएंगे तो के बचा, और धन तीन में से एक घटा दो तो दो बचा, यानी हमारा के का मान कितना आ गया, दो आ गया। अतः उत्तर हो गया के बराबर दो। ये हमारा उत्तर हुआ। तो इस तरह से हम लगाते हैं। अब आते हैं दूसरा का ख में। चलिए बढ़ते हैं बच्चों अब दूसरा का ख का सवाल। अब ये आपका प्रमेय से है, त्रिभुजों के समरूपता से आया हुआ क्वेश्चन है। सवाल देखिए यहाँ पर दिया हुआ है आपको कि एक ये ए सी है रेखा और बी डी रेखा है, एक दूसरे को ऊपर काटती है, दो त्रिभुजों का निर्माण हुआ है, ऊपर है पहला त्रिभुज, नीचे दूसरा त्रिभुज। और गौर करें साफ साफ दिया हुआ है कि ए ओ बटे ओ सी, ए ओ बटे ओ सी यानी छोटा भाग बटे बड़ा भाग, और फिर दिया है कि बी ओ बटे ओ डी सेम, यानी दो त्रिभुज हैं, ये पहला त्रिभुज है, ये हमारा दूसरा त्रिभुज है। तो ये दोनों त्रिभुजों की संगत भुजा अनुपात में है। जब छोटका त्रिभुज बटे दूसरा त्रिभुज दिखा है, और फिर छोटका त्रिभुज की भुजा बटे दूसरा त्रिभुज की भुजा, उसका मान कितना है एक बटे तीन, और डी सी का मान दिया है यहाँ पर, सी डी का मान दिया है डेढ़ है, तो ए बी का मान ज्ञात करना है। लगेगा कैसे, प्रमेय का सवाल है, तो इसके लिए विधिवत लगाना चाहिए अगर, तो हम लोग विधिवत लिखते हैं दिया है। जब हम हल करेंगे, प्रमेय का नियम होता है कि दिया है, फिर लिखते हैं ज्ञात करना है, फिर क्या लिखते हैं ज्ञात करना है, फिर क्या लिखते हैं हल। कैसे लगा दिया हमें क्या क्या लिया है, जो दिया है उसे लिख दीजिए। क्या लिखते हैं ए ओ बटे ओ सी बराबर बी ओ बटे ओ डी बराबर एक बटे तीन, तथा और क्या दिया है, ये दिया है सी डी बराबर एक दशमलव पाँच सेमी, चाहे जो भी दिया है, ठीक। ज्ञात करना है किसका, ए बी का मान, ये ज्ञात करना है कितना होगा। हल कैसे करेंगे देखेंगे, जो दिया उसका सहारा ले लो। क्या दिया है बच्चों हमारे सामने देखो कि चूंकि बता दो कि चूंकि ए ओ बटे ओ सी बराबर बी ओ बटे ओ डी बराबर एक बटे तीन, जहां भी अगर त्रिभुज की भुजाएं अनुपात में हों तो त्रिभुज समरूप होता है। तो ये दिखा दिया कि त्रिभुज की भुजाएं अनुपात में है, इसलिए क्या होगा कि त्रिभुज ऊपर वाला ए ओ बी समरूप होगा डी ओ सी के, क्योंकि भुजाएं अनुपात में थी, इसलिए त्रिभुज ए ओ बी समरूप त्रिभुज डी ओ सी, जब समरूप हो गए तो ठीक है, तो भुजाएं अनुपात में हो जाएंगी। जब समरूप भुजाएं अनुपात में थी तो त्रिभुज समरूप हो गया, इसलिए हम लिख सकते हैं, इसी चीज को लिख सकते हैं आप ए ओ बटे ओ सी बराबर जो चाह रहा है हमको, हमको ए बी चाह रहा है छोटे के लिए, तो आप ए बी लिख दीजिए। गौर करिएगा, संगत भुजा लेना है, इसमें ए बी लेंगे तो इसमें क्या लेंगे, सी डी, ये दिया हुआ है ना सी डी, तो ध्यान रखिएगा कि जब एक ए ओ दिया है तब ओ सी लिखे हैं यहाँ पे। अब एक पूछ रहा है कि ए बी का मान, तो ए बी के बटे अब सी डी लेंगे, तो दिया ए बी बटे सी डी। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो अब क्या करेंगे, ए ओ बटे ओ सी का जो मान था कितना था, एक बटे तीन, तो आप लिख देंगे एक बटे तीन बराबर ए बी आपको चाहिए, ये सी डी है, सी डी आपको मालूम है यहाँ पे एक दशमलव पाँच, अंश बटे हर, अंश बटे हर तो तिर्यक गुणा होता है, तिर्यक गुणा करने पर, तो ए बी का गुणा तीन में करेंगे तो हो जाएगा तीन गुणे ए बी बराबर, इसका एक में करें एक दशमलव पाँच, तो ए बी बराबर एक दशमलव पाँच बटे तीन, तीन का भागा हो जाएगा, तो ए बी बराबर कितना होगा, तो एक दशमलव पाँच में हम तीन का भागा देंगे। लीजिए रफ काम कर लेते हैं, एक दशमलव पाँच में अगर हम तीन का भागा दें तो भाग नहीं जाएगा। पहला काम कि पहाड़ा पढ़ेंगे, तीन का भागा एक में देंगे नहीं जाएगा तो शून्य बढ़ेगा दशमलव। अब बताइए तो तीन पाँचे पंद्रह, आराम से कट जाएगा आपका, कट जाएगा तो कितना हुआ शून्य दशमलव पाँच। अगर सेमी में है तो सेमी, अगर सेमी में लिखा हो तो आप सेमी में लिख देंगे। तो ये हमारा उत्तर हो गया ए बी बराबर शून्य दशमलव पाँच सेमी। ठीक है, तो अब आते हैं दूसरे प्रश्न का गल लगाते हैं। ये त्रिकोणमिति से सवाल है और इस सवाल में सीधा दिया है कि करड़ी में तीन टेन बारह कॉट पैंतालीस कॉट साठ इंटू टेन अठहत्तर अंश का मान कितना होगा। तो ठीक है, एक चीज़ ध्यान देने वाली बारीकी से है कि बच्चों ये अठहत्तर और अगर बारह जोड़ोगे तो नब्बे हो जाएगा। तो यानी कि हम अब हम ज़रूरत पड़ने पर टेन बारह को नब्बे माइनस अठहत्तर लिख सकते हैं, या आप टेन अठहत्तर को नब्बे माइनस बारह लिख सकते हैं, क्योंकि यही तरीका है चतुर्थांश के नियम में। तो आप एक और बात जानना चाहिए कि हमें पता होना चाहिए, मैं रूल एक्स्ट्रा बता रहा हूँ कि टेन नब्बे माइनस थीटा पता होना चाहिए कि टेन नब्बे माइनस जब थीटा होता है तो नाम बदल जाता है, यानी टेन का क्या बन जाता है, काट थीटा बन जाता है, और क्या हो जाएगा कॉट थीटा, और नब्बे में घटाने पर आल प्लस में चला जाता है। ठीक है, ये पता होना चाहिए, इतनी जानकारी, फिर आगे आसानी होगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगर ज़रूरत पड़ने पर आपको टेन जहाँ पर अगर बारह लिखा हो तो उसको क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो टेन नब्बे माइनस अठहत्तर। भाई नब्बे में से अठहत्तर घटाएंगे तभी तो बारह आ गया। तो आप कहेंगे सर जी आपको कैसे पता कि अठहत्तर घटेगा, तो यहाँ पर देखेंगे बारह है अठहत्तर है, तो बारह अठहत्तर कितना होता है, नब्बे होता है। तो बारह की जगह लिखेंगे तो आप नब्बे माइनस अठहत्तर लिखेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। तो जाएगा आपका करड़ी में तीन इंटू टेन, मैं बारह को कितने लिखूंगा, लिखूंगा नब्बे माइनस अठहत्तर, बाकी सबको उतारिए। देखिए काट पैंतालीस का मान क्या होता है, गुण एक हो जाएगा। काट साठ का मान कितना होता है, याद होना चाहिए। टेन का उल्टा काट होता है तो टेन साठ का मान होता है कड़ी में तीन, तो इसका होगा एक बटे कड़ी में तीन गुणते टेन अठहत्तर आपका उतर जाएगा। आगे बढ़ेंगे, ध्यान से बढ़ेंगे। कड़ी में तीन गुणे, ये मान अभी बता रहा था कि टेन नब्बे माइनस थीटा होता है तो काट थीटा हो जाता है, तो क्या लिखेंगे, काट कितना अठहत्तर गुणते एक का गुणा करेंगे तो ज्यों कहते हो एक बटे कड़ी में तीन ही रह जाएगा। और जरूरत पड़ने पर आप पढ़ा है ना कि टेन थीटा है, अगर जरूरत पड़े तो इसको एक बटे क्या लिखा जाता है, काट थीटा। टेन थीटा को लिखा जाता है एक बटे काट थीटा, इसलिए हम इसको लिख लेंगे एक बटे काट अठहत्तर अंश। तो आगे बढ़ेंगे, ऊपर कड़ी में तीन नीचे कड़ी में तीन कट जाएगा, और ऊपर काट अठहत्तर है नीचे काट अठहत्तर है तो कट जाएगा, तो बचेगा क्या, एक, यानी यही उत्तर हमारा आएगा एक। ठीक, हाँ बच्चों, अब आते हैं दूसरे का घ। सवाल हमसे पूछा गया है कि एक लीप वर्ष में बावन रविवार होने की प्रायिकता बताइए। तो सबसे पहले हमें जानना होगा कि लीप वर्ष होता क्या है। तो जिस वर्ष में कुल कितने दिन होते हैं, तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, उसे क्या कहते हैं, लीप वर्ष बोलते हैं। और तीन सौ पैंसठ होंगे तो साधारण वर्ष हो जाते हैं। तो एक लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन हो गए, और तीन सौ छियासठ दिन में बावन सप्ताह होता है और दो दिन होते हैं। और सप्ताह का मतलब होता है सात दिना, एक सप्ताह में सात दिना। तो अब हम बावन में सात का गुणा कर लेंगे और दो दो को जोड़ देंगे तो हो जाएगा बावन गुणते सात धन दो। अभी जो दो दिन बच रहा है वो क्या होगा, सोम होगा या मंगल, मंगल होगा या बुध, बुध होगा या बृहस्पतिवार, या बृहस्पतिवार होगा या शुक्रवार, या शुक्रवार होगा या शनिवार, या शनिवार होगा या रविवार, या रविवार होगा या तो सोमवार। और हमसे पूछा गया है कि केवल रविवार होने की प्रायिकता, तो हम सूत्र जानते हैं इसका। अब देखिए बच्चों, और एक कंडीशन यहाँ देखा जाएगा ध्यान से, तो अनुकूल परिणाम कितने आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच, और कुल कितने परिणाम हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो बावन रविवार होने की प्रायिकता अगर चाहिए तो सूत्र हो गया हमारा कि बावन रविवार होने की प्रायिकता बराबर अनुकूल परिणामों अनुकूल परिणामों की संख्या बटे कुल संभव परिणामों की संख्या। तो अनुकूल परिणाम कितने आए? एक दो तीन चार पाँच। कुल कितने आए? एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो पाँच बटे कितना होगा? सात। बस सीधा सा सवाल था। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ और अगले वीडियो में मिलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के साथ। तब तक के लिए बच्चों ध्यान से पढ़िए, सहयोग करिए, हम आपके साथ हैं। धन्यवाद।